हेलो, इस वीडियो में आज हम computer gk की अगली वीडियो को करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है एटीएम क्या होता है। तो इसमें हमारे पास यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बिना स्टाफ के नकदी देन, ऑप्शन बी बैंकों के स्टाफ मुक्त युक्त काउंटर, या ऑप्शन सी बैंकों की शाखाएं, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए बिना स्टाफ के नकदी देन इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है प्रथम गणना यंत्र है। तो इसमें चार ऑप्शन है, A calculator, B difference engine, C abacus या डी घड़ी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी अबेकस, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बैंक के लिए, ऑप्शन बी शेयर बाजार के लिए, ऑप्शन सी खेल के लिए, या ऑप्शन डी पुस्तक प्रकाशन के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी खेल के लिए। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था। तो इसमें से हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A John Mauchly, option B Blaise Pascal, option C Harvard Aiken, option D इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी ब्लेज पास्कल, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A super computer, option B laptop, option C personal computer या ऑप्शन डी नोटबुक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सुपर कंप्यूटर, ये सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है सामान्य रूप से प्रयुक्त किए जाने वाला कंप्यूटर है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A digital computer, option B optical computer, option C hybrid computer या ऑप्शन डी एनालॉग कंप्यूटर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए डिजिटल कंप्यूटर। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रथम पीढ़ी, ऑप्शन बी द्वितीय पीढ़ी, ऑप्शन सी तृतीय पीढ़ी या ऑप्शन डी चतुर्थ पीढ़ी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी तृतीय पीढ़ी।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 1981, ऑप्शन बी 1980 या ऑप्शन सी 1976 या ऑप्शन डी 1995। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 1976 को सबसे पहला सुपर कंप्यूटर बना था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? तो इसमें चार ऑप्शन है। Option A Aryabhata, option B Siddhartha, option C Ashoka या ऑप्शन डी बुद्ध। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सिद्धार्थ। इसके बाद अगला क्वेश्चन है वो है, भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A micro computer, option B mini computer, option C main frame computer, option D super computer. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी सुपर कंप्यूटर। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है, गणना संयंत्र एवाकस का आविष्कार किस देश में हुआ? तो इसका जो सही आंसर है वो है option A Bharat, option B America, option C चीन या ऑप्शन डी यूनान। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी चीन में एवाकस का आविष्कार हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, I M A C एक प्रकार का है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A machine, option B processor, option C program, option D register. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए मशीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया था? तो यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A G Ekal, option B Eva Eveles या ऑप्शन सी चार्ल्स बेबेज या ऑप्शन डी सीमेन कोर्सको। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी चार्ल्स बेबेज ने एनालिटिकल इंजन का निर्माण किया था। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो इसमें से चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चार्ल्स बेबेज ने, ऑप्शन बी सी वी रमन ने, ऑप्शन सी रॉबर्ट नाइक ने, ऑप्शन डी जे एस किल्बी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D J S Kilby. इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मापन पर, ऑप्शन बी गणना पर, ऑप्शन सी विद्युत पर या ऑप्शन डी लॉजिकल पर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी गणना पर।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? तो यहाँ पे चार तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए आईआईटी कानपुर या ऑप्शन बी आईआईटी दिल्ली या ऑप्शन सी सीडैक या ऑप्शन डी बीएआरसी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से तेज कौन सा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए रजिस्टर्स या ऑप्शन बी सी डी रोम या ऑप्शन सी रैम या ऑप्शन डी कैशी। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए रजिस्टर्स। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है डॉट मैट्रिक्स उपकरण की किस्म है। यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रिंटर की या ऑप्शन बी स्कैनर की या ऑप्शन सी कीबोर्ड की या ऑप्शन डी माउस की। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए प्रिंटर की। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कीबोर्ड में फंक्शन कीज़ की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 16, ऑप्शन बी 12 या ऑप्शन सी 19 या ऑप्शन डी 14। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी 12 फंक्शन की कीबोर्ड में होती है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, jet printer, option B laser printer, option C thermal printer या ऑप्शन डी डॉट प्रिंटर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी लेज़र प्रिंटर। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है एलसीडी का पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले या option B lead crystal device या option C liquid central display या option D light central display. तो इसका जो सही आंसर है वो है option A liquid crystal display LCD का पूरा नाम है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर की मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A monitor, option B printer, option C RAM, option D ROM. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए मॉनिटर। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है गेम खेलना किससे आसान हो जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए कीबोर्ड से या ऑप्शन बी माउस से या ऑप्शन सी जॉयस्टिक से या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसमें से जो सही आंसर है वो है जॉयस्टिक। तो यहाँ पे ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, जॉयस्टिक से गेम खेलना बहुत ही आसान हो जाता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल, शिफ्ट और एल्ट को कौन सी कुंजियों को कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए फंक्शन को, ऑप्शन बी मॉडिफायर को, ऑप्शन सी अल्फ़ा न्यूमेरिक को, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी मॉडिफायर को। इसके बाद है ओसीआर का पूर्ण रूप क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A optical CPU recognition, इसके बाद option B optical character recognition, या option C optical character rendering, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है option B optical character recognition, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A printer, option B monitor, option C plotter, या ऑप्शन डी टच स्क्रीन। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी टच स्क्रीन। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A horizontally, option B diagonally, या ऑप्शन सी जिगजैग, या ऑप्शन डी वर्टिकली। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी डायगोनली। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए विलियम इंग्लिश ने, या ऑप्शन बी डगलस एंजलवर्ड ने, या ऑप्शन सी रॉबर्ट जवाकी ने, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी डगलस एंजलवर्ड ने कंप्यूटर माउस का निर्माण किया था। तो इस वीडियो में हमने computer gk की अगली वीडियो के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।